स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। सबसे पहले हम देखते हैं बीते दिन का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, केंद्र सरकार भारतीय रिजर्व बैंक के परामर्श से प्रत्येक पाँच वर्ष में एक बार थोक मूल्य सूचकांक के आधार पर मुद्रास्फीति लक्ष्य निर्धारित करती है। दूसरा कथन है, आरबीआई ने आमतौर पर मुद्रास्फीति को चार से छह प्रतिशत के दायरे में रखा है। यहाँ तक कि जब मुद्रास्फीति उच्च सीमा को पार कर गई है, तब भी विचलन मामूली रहा है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। अब इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका सही उत्तर है बी। बी यानी कि केवल दो। संशोधित आरबीआई अधिनियम 1934 के अनुसार केंद्र सरकार भारतीय रिजर्व बैंक के परामर्श से प्रत्येक पाँच वर्ष में एक बार उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर मुद्रास्फीति लक्ष्य निर्धारित करेगी। अतः कथन एक सही नहीं है। आरबीआई ने आमतौर पर मुद्रास्फीति को चार से छह प्रतिशत के बैंड के भीतर रखा है। भले ही मुद्रास्फीति उच्च सीमा को पार कर गई हो, विचलन मामूली रहा है। अतः कथन दो सही है। बता दें कि मूल्य स्थिरता ने विकास को बढ़ावा देने में मदद की है, क्योंकि इसने व्यवसायों को इस बात की चिंता किए बिना योजना बनाने की अनुमति दी है कि उनके अनुमानों में वृद्धि से लागत में वृद्धि होगी। अगला सवाल है, विधि विरुद्ध गतिविधियाँ निवारण अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA को UAPA द्वारा देश भर में मामलों की जांच करने और मुकदमा चलाने का अधिकार दिया गया है। दूसरा कथन है, यह अधिनियम सरकार को व्यक्तियों को आतंकवादी घोषित करने का अधिकार देता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है सी, यानी कि एक और दो दोनों। राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA को विधि विरुद्ध गतिविधियाँ निवारण अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा देश भर में मामलों की जांच और मुकदमा चलाने का अधिकार दिया गया है। अतः कथन एक सही है। यह अधिनियम राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक की संपत्ति की जब्ती या कुर्की की मंजूरी देने का अधिकार भी देता है, जब एजेंसी द्वारा मामले की जांच की जा रही हो। वर्ष 2004 तक विधि विरुद्ध गतिविधियों का तात्पर्य अलगाव और क्षेत्र के हस्तांतरण से संबंधित कार्यों से था। वर्ष 2004 के संशोधन के बाद आतंकवादी कृत्य को अपराधों की सूची में जोड़ा गया। 2019 का संशोधन सरकार को व्यक्तियों को आतंकवादी के रूप में नामित करने का अधिकार देता है। अतः कथन दो सही है। अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, गैर निष्पादित परिसंपत्ति यानी कि NPA एक ऋण या अग्रिम है जिसका मूलधन और या ब्याज भुगतान एक निश्चित अवधि तक बकाया रहता है।
दूसरा कथन है, अधिकांश मामलों में ऋण को गैर निष्पादित ऋण के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, जब ऋण या भुगतान न्यूनतम 90 दिनों तक नहीं किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है उत्तर सी, यानी कि एक और दो दोनों। गैर निष्पादित परिसंपत्ति NPA आमतौर पर एक ऋण या अग्रिम होता है जिसके लिए मूलधन और या ब्याज का भुगतान एक निश्चित अवधि के लिए बकाया रहता है। अतः कथन एक सही है। ज्यादातर मामलों में ऋण को गैर निष्पादित के रूप में वर्गीकृत किया जाता है जब ऋण भुगतान न्यूनतम 90 दिनों की अवधि के लिए नहीं किया गया हो। अतः कथन दो सही है। सब स्टैंडर्ड परिसंपत्ति के बारे में जान लेते हैं, जिसे 12 महीने से कम या उसके बराबर अवधि के लिए NPA के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। डाउटफुल एसेट जो 12 महीने से अधिक अवधि तक गैर निष्पादित रही हो। लॉस एसेट जिनकी वसूली की कोई उम्मीद नहीं है या बहुत कम है या जिन्हें पूरी तरह से बट्टे खाते में डाल दिया जाना चाहिए। अगला सवाल है, निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। इसकी वैश्विक ऊष्मीकरण क्षमता 28 है। दूसरा कथन है, यह प्राकृतिक गैस का प्राथमिक घटक है। तीसरा कथन है, पूर्ण दहन में यह नीली रंग की ज्वाला के साथ जलता है। निम्नलिखित में से कौन से तत्व का वर्णन ऊपर किया गया है? A propane, B methane, C butane और डी एथेन। इसका सही उत्तर है बी। Methane सबसे सरल हाइड्रोकार्बन है जिसमें एक कार्बन परमाणु और चार हाइड्रोजन परमाणु सी एच फोर होते हैं। यह प्राकृतिक गैस का प्राथमिक घटक है तथा इसकी मुख्य विशेषताएं हैं गंधहीन, रंगहीन और स्वादहीन गैस। पूर्ण दहन में यह नीली लौ के साथ जलती है तथा ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड CO2 और जल H2O उत्पन्न होता है। ग्लोबल वार्मिंग क्षमता एक माप है कि एक टन गैस का उत्सर्जन एक दिन अवधि में एक टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन के सापेक्ष कितनी ऊर्जा अवशोषित करेगा। Methane का जी डब्ल्यू पी अट्ठाईस है, अर्थात यह कार्बन डाइऑक्साइड से 28 गुना अधिक शक्तिशाली है। अगला सवाल है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ है Telescope और दूसरी तरफ है उससे संबंधित जगह। पहला, लार्ज बाइनोकुलर Telescope हवाई द्वीप। दूसरा, सुबारू Telescope एरिजोना। तीसरा, international liquid mirror telescope Uttarakhand. उपर्युक्त में से कितने युग्म सही सुमेलित हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए केवल एक। लार्ज बाइनोकुलर Telescope अब तक का सबसे बड़ा Telescope है जिसमें 8.4 मीटर चौड़े दो दर्पण और 11.9 मीटर का प्रभावी संयुक्त एपर्चर है। यह एरिजोना अमेरिका में माउंट ग्राहम अंतर्राष्ट्रीय वेधशाला में स्थित है, अतः युग्म एक सही सुमेलित नहीं है। सुबारू Telescope एक 8.2 मीटर चौड़ा जापानी Telescope है जो हवाई द्वीप में मौना की वेधशाला में है, अतः युग्म दो सही सुमेलित नहीं है। International liquid mirror telescope Bharat और एशिया का सबसे बड़ा Telescope है जो उत्तराखंड के देवस्थल में है, अतः युग्म तीन सही सुमेलित है।
इसमें लिक्विड मरकरी की एक पतली परत से बना चार मीटर व्यास का घूमता दर्पण लगा है। अगला सवाल है, Xenobots और Anthrobots के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, Xenobots मृत मेढक भ्रूण की त्वचा कोशिकाओं में बनते हैं और सिलिया की सहायता से नेविगेट हो सकते हैं। दूसरा कथन है, Anthrobots मानव फेफड़ों की कोशिकाओं से बने बहुकोशिकीय जीव हैं जो क्षतिग्रस्त न्यूरॉन कोशिकाओं की स्वयं मरम्मत कर सकते हैं। तीसरा है, Xenobots पारंपरिक विकास विधियों के माध्यम से अपनी प्रतिकृति बनाते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या है? ए केवल एक और दो, बी केवल एक और तीन, सी केवल दो और तीन, डी उपर्युक्त सभी। इसका सही उत्तर है ए। Xenobots मृत मेढक भ्रूणों की त्वचा की कोशिकाओं में स्वतः ही नई बहुकोशिकीय संरचनाएं बनती देखी गई हैं, जिन्हें Xenobots के नाम से जाना जाता है। इन Xenobots द्वारा अपने मूल जैविक कार्यों से परे व्यवहार प्रदर्शित किया गया तथा सिलिया छोटे बाल जैसे उभार का उपयोग नेविगेट करने एवं गति करने के लिए किया गया, जबकि जीवित मेढक भ्रूणों में सिलिया का उपयोग म्यूकस को गति देने के लिए किया जाता है। अतः कथन एक सही है। Anthrobots अध्ययनों से पता चला है कि मानव फेफड़े की कोशिकाएं स्वतः ही छोटे बहुकोशिकीय जीवों का निर्माण कर सकती हैं, जिन्हें Anthrobots कहा जाता है। अतः कथन दो सही है। Xenobots गतिज स्वप्रतिकृति से गुजर सकते हैं, जिससे उन्हें पारंपरिक विकास के बिना अपने रूप और कार्यों की प्रतिकृति करने में मदद मिलती है। Xenobots में सेल्फ रिप्लिकेशन हो सकता है, जिससे इनकी नवीन प्रतिकृति बन सकती है। यह प्रक्रिया परिचित रेप्लिकेशन विधियों से भिन्न है, जिसमें जीव के भीतर यह प्रक्रिया होती है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, आर्थिक सर्वेक्षण 2024 में चीन से सामान आयात करने के बजाय भारत में चीनी निवेश के माध्यम से खुद को चीन की आपूर्ति श्रृंखलाओं से जोड़ने का समर्थन किया गया है। दूसरा कथन है, चीन के लिए संभावित वैकल्पिक निवेश गंतव्य के रूप में बांग्लादेश का स्कोर सभी उभरते और विकासशील देशों में सबसे अधिक है। उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है इसका ए, केवल एक। आर्थिक सर्वेक्षण 2024 में चीन से सामान आयात करने के बजाय भारत ने चीनी निवेश के माध्यम से खुद को चीन की आपूर्ति श्रृंखलाओं से जोड़ने का समर्थन किया है। अतः कथन एक सही है। रोडियम ग्रुप की रिपोर्ट के अनुसार चीन के लिए संभावित वैकल्पिक निवेश गंतव्य के रूप में भारत का स्कोर सभी उभरते और विकासशील देशों में सबसे अधिक 2.86 है। अतः कथन दो सही नहीं है। बता दें कि आर्थिक सर्वेक्षण एक वार्षिक दस्तावेज है जिसे भारत का वित्त मंत्रालय हर वर्ष बजट से पहले पेश करता है। यह सर्वेक्षण देश की आर्थिक स्थिति, विकास दर, सरकारी नीतियों और प्रमुख आर्थिक मुद्दों का विश्लेषण प्रस्तुत करता है। अगला सवाल है, शस्त्र व्यापार संधि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
Arms Trade Treaty यानी कि शस्त्र व्यापार संधि किसी देश को पारंपरिक हथियारों की आपूर्ति करने से रोकता है यदि उसे यह ज्ञान हो कि इन हथियारों का उपयोग युद्ध अपराध करने के लिए किया जाएगा। दूसरा, यह संधि भारत पर बाध्यकारी है क्योंकि भारत इस संधि का हस्ताक्षर करता है। उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ए, यानी कि केवल एक। शस्त्र व्यापार संधि का उद्देश्य पारंपरिक हथियारों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को विनियमित करना है। ATT का अनुच्छेद सिक्स थ्री किसी देश को पारंपरिक हथियारों की आपूर्ति करने से रोकता है यदि उसे यह ज्ञान हो कि इन हथियारों का इस्तेमाल अन्य बातों के साथ साथ युद्ध अपराध करने के लिए किया जाएगा। अतः कथन एक सही है। भारत इस संधि पर हस्ताक्षर करता नहीं है, परिणाम स्वरूप यह संधि भारत पर बाध्यकारी नहीं है और इसे न्यायिक रूप से शामिल नहीं किया जा सकता। हालांकि ATT के कुछ प्रावधान प्रथागत अंतर्राष्ट्रीय कानून को दर्शाते हैं, अतः कथन दो सही नहीं है। अगला सवाल है, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता bnss 2023 की धारा 107 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह उन संपत्तियों से संबंधित है जो अपराध की आय हैं। दूसरा, यह न्यायालय को न केवल किसी संपत्ति को कुर्क करने बल्कि अपराध से प्राप्त धन को सरकार को जब्त करने को भी असीमित शक्तियां प्रदान करती हैं। उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। उत्तर होगा सी। bnss की धारा 107 भारतीय नागरिक सुरक्षा bnss 2023 में धारा 107 पेश की गई है जो उन संपत्तियों से संबंधित है जो अपराध की आय हैं। अतः कथन एक सही है। bnss की धारा 107 न्यायालय को न केवल किसी भी संपत्ति को कुर्क करने बल्कि कुछ शर्तों के तहत अपराध की आय को सरकार को जब्त करने की भी असीमित शक्ति प्रदान करती है। अतः कथन दो सही है। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 भारत में दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी का नया रूपांतरण है जिसका उद्देश्य आपराधिक न्याय प्रणाली को सरल, पारदर्शी और प्रभावी बनाना है। अगला सवाल है, Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इस योजना का लाभ 70 वर्ष या उससे अधिक आयु के सभी वरिष्ठ नागरिकों को दिया जाएगा, चाहे उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति कुछ भी हो। दूसरा, उपचार की उच्च लागत के कारण कैंसर और किडनी प्रत्यारोपण को योजना के दायरे से बाहर रखा गया है। उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है ए, यानी कि केवल एक। Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यह भारत सरकार की एक स्वास्थ्य बीमा योजना है जिसे 2018 में लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य गरीब और कमजोर वर्ग के परिवारों को वार्षिक पाँच लाख तक का कैशलेस स्वास्थ्य बीमा कवर करना है। इस योजना का लाभ 70 वर्ष या उससे अधिक आयु के सभी वरिष्ठ नागरिकों को दिया जाएगा, चाहे उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति कुछ भी हो। अतः कथन एक सही है। इस योजना का दायरा व्यापक है, जिसमें 1900 से अधिक चिकित्सा प्रक्रियाएं शामिल हैं, जिनमें हार्ट बाईपास और संयुक्त प्रतिस्थापन जैसी जटिल सर्जरी से लेकर कैंसर और किडनी जैसे रोगों का उपचार शामिल है। अतः कथन दो सही नहीं है। योजना की अनूठी पोर्टेबिलिटी सुविधा ने यह सुनिश्चित किया है कि लाभार्थी देश भर के अस्पतालों में उपचार का लाभ उठा सकते हैं। बता दें कि वर्तमान में पूरे भारत में उनतीस हजार से अधिक अस्पताल, जिनमें तेरह हजार से अधिक निजी अस्पताल शामिल हैं, इस योजना के अंतर्गत सूचीबद्ध हैं। अब आज का अभ्यास प्रश्न है, MSCI all countries world index के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, MSCI all countries world index के वैश्विक शेयर बाजार के प्रदर्शन का प्राथमिक माप है। दूसरा कथन है, इस वैश्विक सूचकांक में भारत फ्रांस के साथ संयुक्त रूप से सबसे बड़े बाजार के रूप में पांचवें स्थान पर है। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। आज के लिए इतना ही। अब जल्द ही मिलते हैं अगले एपिसोड में।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।